Hello guys, this side Ankit and welcome in this video. आज के इस वीडियो में गाइज अपन बात करने वाले हैं कैट कोर्स के नेक्स्ट वीडियो के बारे में। प्रीवियस में हमने लेवल फर्स्ट का एक वीडियो बनाया था जो आपने देख लिया होगा। अगर आपने नहीं देखा तो आपको यहाँ पर आई बटन में लिंक मिल रहा होगा, आप उसको देख सकते हैं। या फिर कुछ स्टूडेंट्स ऐसे इस वीडियो से कनेक्ट हुए हैं जिनको नहीं पता कैट कोर्स क्या होता है, तो उनके लिए भी यहाँ पर मैंने आई बटन में लिंक दिया है नेक्स्ट, तो उसको आप चेक कर सकते हैं, जिसमें आपको पता चल जाएगा what is CAT CMA. Short में अगर आपको बताता हूं तो बहुत ही अच्छा एक कोर्स होता है दोस्तों, जो आपका शॉर्ट ड्यूरेशन का कोर्स होता है। cma द्वारा इसका आपको सर्टिफिकेट दिया जाता है। ऑफिशियल इसकी अगर बात करते हैं तो ये होता है सर्टिफिकेट इन अकाउंटिंग टेक्निक, यानी कि अकाउंटिंग टेक्निक आपको यहाँ से सिखाई जाती है। मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक साल का कोर्स होता है जिसमें आप आसानी से इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात करेंगे लेवल सेकंड की। फर्स्ट लेवल की हमने बात कर ली है तो आप उसको देख सकते हैं, हमारे चैनल में ही आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी और हमने आपको प्रीवियस में आई बटन में लिंक भी दे दिया है। तो यहाँ पर अपन बात करेंगे कैट कोर्स के पार्ट सेकंड की, यानी कि आप लेवल सेकंड भी इसको बोल सकते हैं। तो लेवल सेकंड जिसमें है दोस्तों आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है, हालांकि इसका एग्जाम भी आपका लगता है। जैसे ही आप लेवल फर्स्ट जो आपका प्रैक्टिकल और थ्योरिकल होता है जिसका आपको एग्जाम देना होता है वो आप कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आपका पार्ट सेकंड होता है, लेवल सेकंड होता है, जिसमें आपको सारी की सारी ये प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देखने को मिलती है, जिसके अपन बात करने वाले हैं। इसमें पहला पार्ट होता है जिसमें अपन सीखने वाले हैं computer fundamentals by Microsoft and computerised accountancy, यानी कि टैली ई आर पी नाइन, ये अपन सीखने वाले हैं, जो अपनी होने वाली है थर्टी फाइव आवर्स की। ये अपनी ट्रेनिंग होने वाली है दोस्तों कंप्यूटराइज्ड, यानी कि कंप्यूटर फंडामेंटल्स और अकाउंटिंग कुछ सॉफ्टवेयर के बारे में। सेकंड जो अपना होता है वो सैप एंड यूजर प्रोग्राम, जो अपना होने वाला 25 आवर्स का। और थर्ड अपना Cambridge generic skills for employability, जो अपना 20 आवर्स का होता है। और फोर्थ अपना होता है ई फीलिंग बाय एक्सपर्ट्स, ये 20 आवर्स का होता है। और फाइव जो अपना लास्ट होता है तो introduction to costing principles and preparations of cost statement, जो अपना 40 आवर्स का होता है। यानी कि टोटल अगर अपन इसकी बात करते हैं तो वो अपना होता है 140 आवर्स का, इनको आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये अपने प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है जो इंस्टीट्यूट द्वारा ही अपन को दी जाती है, और उसके बाद अपना इसका एक टेस्ट भी होता है जिनको अपन को पास करना होता है। और उसके बाद अपन नेक्स्ट जो अपना स्टेप होता है, यहाँ पर एक ट्रेनिंग और भी आपको दी गई है, ये देख सकते हैं आप, five day orientation programme, A S K programme जिसको इंस्टीट्यूट बोलता है, ए एस के यानी एटीट्यूड स्किल नॉलेज, यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। उसी के साथ आपकी जो फाइनल जो जिसको अपन लेवल थर्ड बोलते हैं वो अपना होता है इंटर्नशिप। इंटर्नशिप यहाँ पर 45 डेज की होती है। ये देखिए दोस्तों अपन इनको देखते हैं। The internship will be for 45 days. The internship can be taken from organisations prescribed under internship scheme.
of CAT course. यहाँ पर आपकी 45 डेज की इंटर्नशिप होती है जिनको आपको करनी होती है और उसके बाद आप कैट क्वालिफाई माने जाते हैं और उसके बाद आपको cma के द्वारा एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। यहाँ से इसके प्रोस्पेक्टस में अगर अपन देखते हैं तो भी अपने पार्ट सेकंड में ये पांच तरीके की अपनी स्किल ट्रेनिंग होती है जो मैंने आपको प्रीवियस में बता दिया है। हालांकि दोस्तों जो स्टूडेंट cma कर रहे हैं, जिनको पता होगा cma course कर रहे हैं, तो उनकी सेम की सेम ट्रेनिंग ऐसी होती है जिसको वहाँ पर स्किल ट्रेनिंग बोलते हैं। तो वही स्किल ट्रेनिंग यहाँ पर आपको मिलती है। तो यहाँ से आपको ये कर सकते हैं और उसके बाद काफ़ी अच्छा आपका नॉलेज इंप्रूव हो जाने वाला है। हालांकि दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट्स को इस कोर्स के बारे में नहीं पता होता, लेकिन कहीं कहीं पर जहाँ पर पता है वहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इसके होते हैं, कोचिंग्स वगैरह वो आसानी से ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको कोचिंग अदरवाइज कहीं लेने की ज़रूरत नहीं होती, इंस्टीट्यूट आपको ऑनलाइन कोचिंग प्रोवाइड करवाता है। ओरल कोचिंग भी आप चूज कर सकते हैं जो आपको सेंटर्स पर प्रोवाइड करवाई जाएगी, चैप्टर्स जिनको अपन बोलते हैं, तो वहाँ पर आपको कोचिंग भी प्रोवाइड करवाई जाती है। तो दोस्तों ये कैट कोर्स का जो लेवल सेकंड था वो था, यानी कि यहाँ पर आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग ही आप एक तरीके से मान सकते हैं वो आपकी होने वाली है। तो यहाँ पर आपको सारा का सारा online knowledge, skill based knowledge दिया जाता है जो आपको आसानी से ले लेना है। उसके बाद अपना एग्जाम पास करना है और आप एक कैट क्वालिफाई स्टूडेंट बन जाते हैं। यहाँ पर गाइज मैंने मेरी साइड से इसका कंप्लीट बता दिया है। इसके बाद भी अगर आपकी कोई query रह जाती है या फिर मेरे से भूल हो जाती है देन आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको बिल्कुल बताएंगे। या फिर आपको Instagram page का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से उसको ज्वाइन कर सकते हैं आप, जहाँ पर हमारी काफ़ी बड़ी यूनिटी जुड़ी हुई है cma से रिलेटेड, कैट से रिलेटेड। तो वहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स भी अपन को मिल जाएंगे और वहाँ पर कोई भी अगर आपकी query रह जाती है तो हम आपको बताने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। शेयर कीजिए अपने सभी स्टूडेंट्स के साथ जो अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, तो इस कोर्स को आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको और भी आगे से आगे इससे रिलेटेड अपडेट, cma से रिलेटेड अपडेट और भी अच्छे अच्छे कोर्सेज से रिलेटेड अपडेट आपको मिलते रहें। और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।